तो यहाँ पर इस भाई ने जो पूछा है कि 2024 में कब काम चालू होगा, तो दोस्तों इसके बारे में अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों के कमेंट का कुछ रिप्लाई देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और लेते हैं आज का पहला कमेंट। आज के पहले कमेंट में यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है एम्प्लॉयर नोटिफिकेशन कितना दिन तक रहता है, बताइए थोड़ा प्लीज़। मेरे ख्याल से दोस्तों ये जो भाई पूछना चाह रहे हैं वो ये कि जैसे कि कंपनी चेंज करने के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो उसके बाद जो दूसरा मैसेज आता है जो कि हफ्ता दस दिन के बाद में आता है, उसमें लिखा रहता है कि आपको इतना डेट के बाद में जो एग्रीमेंट बनवा सकते हैं और नई कंपनी में आप आईडी चेंज करवा सकते हैं। तो ये उसी के बारे में पूछना चाह रहे हैं कि इसका जो है वैलिडिटी कितना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इसमें आप लोगों को जो एक्सपायरी डेट नहीं लिखा होता है, लेकिन अगर इसका पुराना सिस्टम देखा जाए, यानी कि जिस वक्त ऑनलाइन नहीं था, जैसे कि 2020 से पहले पहले की बात अगर करें, उस वक्त ऑफलाइन एप्लीकेशन डालते थे कंपनी चेंज करने के लिए, तो जवाज़ात की तरफ से हम लोगों को एक छोटा सा पेपर मिलता था जिसमें जो एक्सपायरी डेट लिखा रहता था, लेकिन इसमें एक्सपायरी डेट नहीं लिखा रहता है। तो आप लोगों को ये मान करके चलना होगा कि तीन महीना के अंदर अंदर में आप लोगों को जो है कंपनी चेंज करवा लेना है। तीन महीना तक अगर आप कंपनी चेंज नहीं करवाते हैं, हो सकता है कि जो एप्लीकेशन एक्सपायर हो जाए। तो यहाँ पर आप लोगों को तीन महीना से पहले पहले काम करवा लेना है। लेकिन दोस्तों लोग अभी के टाइम में नोटिस पीरियड का जो है एक्सपायर होने का वेट करते रहते हैं कि कब एक्सपायर होगा तो हम जल्दी से किफला चेंज करवा के नई कंपनी में चले जाएंगे। दोस्तों आज का जो अगला सवाल है आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है एग्जिट परमिट not found का क्या मतलब है बताइए। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो है एग्जिट परमिट नहीं है, आपको कतर से बाहर जाने के लिए, अपने मुल्क में जाने के लिए कफिल की तरफ से या ये कि अपनी कंपनी की तरफ से एग्जिट परमिट चाहिए। यहाँ पर आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि आम लोगों को जो आईडी कतर आईडी होता है, अगर उसका आप कतर आईडी चेक करेंगे तो आप लोगों को इस तरह नहीं बताएगा। जब तक कि कंपनी वाला या ये कि कफिल आपकी जो है एग्जिट परमिट को बंद करके न रखे तब तक ये शो नहीं करेगा। तो इस तरह शो करने का मतलब ये हुआ कि कफिल नहीं चाहता है कि आप उनकी मर्जी के बिना घर जाएं। अगला जो सवाल है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, आईडी ब्लॉक है तो घर जा सकते हैं या नहीं। दोस्तों इसके ऊपर में ऐसा लगता है कि मैं इससे पहले भी कई मरतबा बता चुका हूं, लेकिन क्या है कि लोग हर वीडियो को नहीं देखते हैं, इसीलिए मुझे भी बार बार बताना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने जैसे बताया है कि आपका आईडी ब्लॉक है, तो आईडी किस रीज़न से ब्लॉक है। अगर मान लीजिए कि कंपनी वाले ने ब्लॉक हरूफ लगा दिया है, इस वजह से ब्लॉक है, तो आप जो अपनी मर्ज़ी से नहीं जा सकते हैं, बल्कि सीआईडी के ज़रिए जाना होगा।
इसी तरह यहाँ पर दूसरा कंडीशन भी है, मान लीजिए कि आपने कतर में कोई क्राइम किया हुआ है, उसकी वजह से आईडी ब्लॉक है, तो वो आपको जो है कोर्ट से क्लियरेंस लेना होगा। उसके बाद में आपका जो है ट्रैवल बैन ख़त्म हो जाएगा, इस तरह आप घर जा सकते हैं। इसी तरह अगर आपका आईडी इस वजह से ब्लॉक है कि आपके ऊपर में जो है किसी कंपनी के फ्रॉड करने की वजह से आपके ऊपर में केस चल रहा है, या इसी तरह आपके ऊपर में किसी ओरेडो या ये कि वोडाफोन का जो सिम कार्ड बिल है आपने इसको पे नहीं किया हुआ है, इसीलिए आपका आईडी ब्लॉक करके रखा हुआ है, तो पहले इसको सॉल्व करना पड़ेगा। इसके सॉल्व करने के बाद में जो आपको क्लियरेंस मिल जाएगा तो आप घर जा सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे कहने का मतलब यह है कि आपका आईडी जिस रीज़न से ब्लॉक होगा उस रीज़न को ख़त्म करने के बाद में आपका आईडी फिर से अनब्लॉक हो जाएगा। इस तरह आप घर जा सकते हैं। दोस्तों आज का जो अगला सवाल है आप यहाँ पर देख सकते हैं, भाई 2024 में काम कब चालू होगा। दोस्तों अभी मैंने जब कमेंट बॉक्स खोला था कि वहाँ से कुछ सवाल नज़र आएंगे तो आप लोगों को इसका जवाब दूंगा। तो यहाँ पर जिसके बारे में बहुत सारे भाइयों ने काम के बारे में पूछा था कि काम जो है कतर में कब से चालू होगा। कुछ लोगों का कहना है कि काम न होने की वजह से वैसे ही बैठे हुए हैं, कुछ लोगों का कहना है कि कतर में भी काम बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। तो बहुत ज़्यादा कमेंट आने की वजह से मैंने इस सवाल को ले लिया है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, काम के बारे में अपडेट आना या ये कि अपडेट न आना, ये जो है गवर्नमेंट की तरफ से होता है। गवर्नमेंट की तरफ से जब तक कोई अपडेट नहीं आएगा तो आप लोगों को कोई भी इसके बारे में अपनी तरफ से नहीं बताएगा। तो यहाँ पर इस भाई ने जो पूछा है कि 2024 में कब काम चालू होगा, तो दोस्तों इसके बारे में कंफर्म नहीं कह सकते हैं कि 2024 में किस महीने से काम चालू होगा, लेकिन यहाँ पर एक अंदाज़ा है कि 2024 में कुछ न कुछ काम खुलना चाहिए। अभी कतर में एक और बड़ा इवेंट होने वाला है जो कि 10 जनवरी से लेकर के 12 फरवरी 2024 तक होगा। ये एएफसी एशिया कप के नाम से है। तो इसके ख़त्म होने के बाद में देखते हैं कि इसके बारे में क्या नया अपडेट आता है। तो इसके बारे में जैसे ही कोई नया अपडेट मिलेगा तो आप लोगों के साथ में हम ज़रूर शेयर करेंगे। दोस्तों आज का जो लास्ट सवाल है ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आप लोगों को ध्यान से ज़रूर देखना चाहिए। इस भाई का कहना है कि व्हाट्सएप के ज़रिए पाँच साल पहले मैंने भी बहुत गाली दिया है एक मैडम को, लेकिन उस वक्त मैं इंडिया में था और मैडम यूएई में थी, मैडम भी इंडियन है। अब अगर मैं यूएई गया तो कोई मुश्किल आएगा क्या? दोस्तों दो तीन दिनों पहले मैंने आप लोगों के साथ में एक अपडेट शेयर किया था जिसमें कहा था कि यूएई में व्हाट्सएप के जरिए गाली देने पर उसको जो है दस हज़ार रियाल का फाइन देना पड़ा। तो उसी के नीचे इस भाई ने सवाल किया है कि मैंने भी किसी लेडीज़ को व्हाट्सएप के जरिए गाली दिया था, ये पाँच साल पहले की बात है, तो अभी कोई दिक्कत हो सकती है या नहीं हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि मेरे ख्याल से जो इस बात को पाँच साल गुजर चुके हैं तो अब जो है दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर उसने उस गाली को स्क्रीनशॉट करके रखा होगा और इस बुनियाद पर आपके खिलाफ अगर वो केस करा देती है तो आपके खिलाफ जो है केस ज़रूर लग जाएगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस पाँच साल इस चीज़ को गुजर चुके हैं तो वो भी भूल गई होगी, या ये कि व्हाट्सएप में सेव करके रखना, ये कोई आसान काम नहीं है। तो हो सकता है कि मामला रफा दफा हो चुका हो, तो अब आपके साथ में इस तरह का प्रॉब्लम आने का चांस बहुत कम है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, हम जल्द ही मिलते हैं किसी नई वीडियो में। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।